तो इस वीडियो में हम structure देखने वाले हैं कि structure क्या होता है। तो structure एक तरीके, एक तरीका है जिसमें आप वेरिएबल का ग्रुप बना सकते हैं। structure क्या है? एक तरीका है जिसमें आप कई सारे वेरिएबल्स का ग्रुप बना सकते हैं। इसमें एक जैसे वेरिएबल हो वो ज़रूरी नहीं है, मतलब उसमें इंट भी हो सकता है, फ्लोट भी हो सकता है, कैरेक्टर भी हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब कई, अ, डे-, कई डेटा टाइप का ग्रुप हो सकता है। तो structure वो होता है। structure बनाने का मतलब आप एक नया डेटा टाइप बना रहे हैं। मतलब आपने अगर एक structure बना लिया, मतलब ग्रुप ऑफ, अ, डेटा टाइप आपने बना लिया, तो वो ग्रुप ऑफ डेटा टाइप बना लेने के बाद फिर वो एक डेटा टाइप हो गया, मतलब structure से बना हुआ एक डेटा टाइप हो गया। ठीक है, अब इसको डिफाइन कैसे करते हैं? डिफाइन ऐसे करते हैं, स्ट्रक्ट की का कीवर्ड का यूज़ करते हैं, डेट ये डेटा टाइप हो गया, और नंबर ऑफ इसमें लिखे हुए हैं, अ, इंट डी एम वाई, तो ये डी एम वाई ये इंट टाइप के वेरिएबल्स हैं, तो ये पूरे वेरिएबल्स इसमें लिखे हुए हैं, और ये जो वेरिएबल्स हैं ये डेट डेटा टाइप के वेरिएबल्स कहलाएंगे। जब आपने structure कीवर्ड का यूज़ करके डेट, डेट टाइप का डेटा टाइप आपने बनाया है और अंदर जो है इंट टाइप के जो वेरिएबल्स आपने डिफाइन किए हैं, तो ये वेरिएबल डेट टाइप के कहलाएंगे कि ये डेटा टाइप का वेरिएबल है। तो structure ऐसे डिफाइंड होता है। तो स्ट्रक्ट क्या है? ये कीवर्ड है। डेट क्या है? ये डेटा टाइप हो गया, और अंदर जो है ये इसके वेरिएबल्स हो गए। ठीक है, अब एक एग्जाम्पल देखते हैं कि डेटा structure को कैसे हम डिफाइन करते हैं। ठीक है, हमने स्ट्रक्ट की की मदद से स्टूडेंट नाम का हमने एक डेटा टाइप बनाया, फिर उसके अंदर इंट रोल नंबर, कैरेक्टर, फिर नेम, कैरेक्टर टाइप का हमने नेम कर लिया और इंटीजर टाइप का हमने एज कर लिया। मतलब हमने तीन वेरिएबल्स हमने बना लिए। ठीक है, ये ऐसे ही बनता है, ब्रैकेट बंद सेमी कॉलन ऐसे बनता है, ये ऐसे डिफाइन किया जाता है structure को। और भी बड़ा structure आप बना सकते हैं। ठीक है, तो ये group of, group of data type हो गए। ठीक है, जब ये ग्रुप ऑफ डेटा टाइप हो गया तो इसका भी कोई ना कोई नाम होगा, तो वो स्टूडेंट है, तो स्टूडेंट भी क्या कहलाएगा? एक डेटा टाइप कहलाएगा। ठीक है, structure को डिफाइन करने से वो मेमोरी कंज्यूम नहीं करता। अगर आपने ऐसा structure डिफाइन किया है तो ये मेमोरी कंज्यूम करेगा ही नहीं, ये मेमोरी में स्टोर ही नहीं होगा कि आपने क्या लिख रखा है। ठीक है, तो डिफाइन करना मतलब स्टोर, मेमोरी स्टोर नहीं करना, कंज्यूम नहीं करना। ठीक है, structure एक लोकल डिफाइन होता है और एक ग्लोबल डिफाइन होता है। जो structure हम बनाते हैं एक ग्लोबल डिफाइन करते हैं, एक लोकल डिफाइन करते हैं। तो लोकल और ग्लोबल डिफाइन करने का क्या मतलब होता है ये हम देखते हैं। जैसे हमने मेन से हम कोई भी प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं तो मेन के अंदर जो हम structure डिफाइन करते हैं उसको लोकल डिफाइन बोलते हैं। तो जैसे कि मैंने मेन कर बना रखा है, उसके अंदर हमने स्ट्रक्ट डेट करके हमने structure बनाया, ए बी सी डी हमने वेरिएबल ले लिया, तो इसको हम क्या बोलेंगे, लोकल डिफाइन। अब लोकल डिफाइन में क्या है, ये बस केवल मेन ही यूज़ करता है। मेन के अंदर जो चीज़ें हो रही हैं, मेन का ब्रैकेट खुला और मेन का ब्रैकेट बंद हो गया, तो इसके दो अंदर चीज़ें हो रही हैं बस वही यूज़ कर सकता है इस structure का, और कोई नहीं यूज़ कर सकता। इसको हम लोकल डिफाइन बोलते हैं structure को, ठीक है। एक होता है ग्लोबल डिफाइन। ग्लोबल डिफाइन क्या है, ये कोई भी यूज़ कर सकता है, कोई भी फंक्शन यूज़ करता है। मान लो आपने कम से कम दस फंक्शन बना रखा है, एक ऐड का बना रखा है, एक सब्ट्रैक्शन का बना रखा है, एक एडिशन, एक मल्टीप्लिकेशन का बना रखा है। तो ऐसे मान लो आपने दस फंक्शन बना रखे हैं तो दसों फंक्शन इस structure का यूज़ कर सकते हैं। इसको हम ग्लोबल डिफाइन फंक्शन बोल सकते हैं, ठीक है। ये इसको मेन भी यूज़ कर सकता है, तो सभी फंक्शन इसको यूज़ करते हैं, इसको ग्लोबल डिफाइन structure बोलते हैं। ये कैसे डिफाइन होता है, ये मेन के बाहर डिफाइन होता है। जैसे स्ट्रक्ट डेट लिखा हुआ है, इंट टाइप के तीन वेरिएबल बना रखे हैं, ब्रैकेट बंद है और मेन को हमने बाहर बना रखा है, तो ये ग्लोबल डिफाइन हो गया, ठीक है। अब हम एक प्रोग्राम की मदद से देखते हैं कि structure जो है कैसे हम बनाते हैं structure का प्रोग्राम, ठीक है। हमने पहले structure को डिफाइन किया कैसे, और इस प्रोग्राम का नाम क्या है, information ऑफ रिकॉर्ड। मतलब हम बुक में कोई इन्फॉर्म बुक की हम information रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं या बुक की information हम ऐड करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इसका हम प्रोग्राम बना रहे हैं। तो इस हम पहले डिफाइन करते हैं structure को। structure बुक टाइप का हमने एक डेटा टाइप बनाया, कोई भी नाम लिख सकते हैं आप, बुक ले सकते हैं या आप कॉपी ले सकते हैं या आपको और कोई नाम लिख सकते हैं। तो स्ट्रक्ट कीवर्ड आपको लगाना ही लगाना है। बुक आपने अपने मन से कोई डेट, डेटा टाइप डिफाइन कर लिया। फिर उसके अंदर हमने क्या किया, इंट बुक आईडी, मतलब बुक आईडी एक वेरिएबल है इंट टाइप की, कैर टाइटल मतलब कैरेक्टर टाइप का आपने टाइटल ले रखा है, ठीक है। वो एरे है जो कि बीस, बीस अल्फ़ाबेट स्टोर कर सकता है, ठीक है। फ्लोट टाइप का आपने एक वेरिएबल ले रखा है जो कि फ्लोट टाइप की वैल्यू को लेगा, ठीक है। फिर आपने ये बंद कर दिया structure, ठीक है। अब हम एक फंक्शन बनाते हैं जो कि इनपुट करवाएगा वैल्यू को, ठीक है। हम एक फंक्शन बनाते हैं जो कि इनपुट करवाएगा। अगर आप फंक्शन ऐसा बनाते हैं जो structure को यूज़ कर रहा है तो आपको उस फंक्शन को बनाते वक्त आपको स्ट्रक्ट की का यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो अगर आप structure से रिलेटेड कोई चीज़ आप रिटर्न करवाना चाह रहे हैं तो आप स्ट्रक्ट की का यूज़ करेंगे ही करेंगे। तो मैंने स्ट्रक्ट की और बुक हमने यूज़ किया है। स्ट्रक्ट की क्यों यूज़ किया है? क्योंकि हम बुक यूज़ कर रहे हैं। बुक क्या है, एक डेटा टाइप है, क्योंकि बुक टाइप की ही वैल्यू रिटर्न हो रही है, तो हम जिस टाइप की वैल्यू रिटर्न होगी उसी टाइप की वैल्यू हम रिटर्न टाइप में लिखेंगे। अब जैसे रिटर्न टाइप में स्ट्रक्ट बुक है तो मतलब बुक टाइप की हम डेटा टाइप हम रिटर्न करवा रहे हैं। तो हमने इनपुट टाइप का एक हमने फंक्शन बनाया है जिसमें जिसमें हमने स्ट्रक्ट बुक बी। अब ये बुक बी का क्या मतलब है, तो स्ट्रक्ट तो कीवर्ड है, हमें लगाना ही लगाना है क्योंकि structure बनाते वक्त बुक हमारा डेटा टाइप है। जैसे कि हम इंट, फ्लोट, कैरेक्टर ये डेटा टाइप होते हैं, वैसे ही structure में हमने बुक को पहले हमने डिफाइन कर दिया ये डेटा टाइप है। अब उस डेटा टाइप का हमें वेरिएबल भी तो बनाना है, तभी तो हम यूज़ कर पाएंगे उस डेटा टाइप को। हम उस टाइप उस उसको हम जब ही यूज़ कर पाएंगे उस डेटा टाइप को जब हम उसका वेरिएबल बनाएंगे। जैसे इंटीजर है, इंटीजर को हम डिफाइन कर देने से हम उसको यूज़ तो कर नहीं सकते, उसका वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो ऐसे ही structure में हम जैसे ही हम बुक लिखना चाहते हैं तो हमें उसका वेरिएबल बनाना पड़ेगा। तो हमने बी बना दिया उसका वेरिएबल, ठीक है। अब हमने प्रिंट करवाया इंटर आईडी, टाइटल और प्राइस। अब हमने स्कैन एफ की मदद से address B dot book ID. अब हम B dot book ID हम क्यों कर रहे हैं एड्रेस ऑफ, मतलब आप इनपुट करो, एड्रेस ऑफ का मतलब तो आप समझ रहे हैं कि हम इनपुट करवाना चाह रहे हैं, लेकिन B dot book I D का क्या मतलब है? B dot book I D का मतलब ये है कि जो वेरिएबल है, जो बुक टाइप का structure है बना रखा है, उसके अंदर जा कर के बुक आईडी है उसमें डेटा स्टोर करो। बुक आई बी डॉट का मतलब ये हुआ। बुक डॉट I D अगर आप लिखोगे तो वो जो अंदर की जो वैल्यू है उसको खोजने लग जाएगा कि बुक आईडी कहाँ है, बुक आईडी कहाँ है। नहीं, हमें उसको बताना है कंपाइलर को बी डॉट बुक आईडी में जाओ, मतलब हमने बी टाइप का हमने वेरिएबल बना रखा है जो कि structure की मदद से बन रखा है, उसकी बुक आईडी में जाकर के डेटा स्टोर करो, ठीक है। ऐसा ही हमने टाइटल में करवा रखा है बी डॉट टाइटल, ठीक है। ऐसा ही स्कैन एफ करके हमने फिर प्राइस में हम डेटा स्टोर करवा रहे हैं कि बी डॉट प्राइस। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे हमने बुक स्ट्रक्ट बुक बी हमने नाम का वेरिएबल बना रखा है, तो आप कम से कम दसों वेरिएबल बना सकते हैं ऐसे book B, struct book B, struct book C, struct book D, तो ऐसे करके आप कई सारे वेरिएबल आप बना सकते हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं मैंने एक बनाया, आप दसों वेरिएबल बना सकते हैं। और दसों वेरिएबल से जैसे कि मान लो आपने सी बनाया, बुक सी करके स्ट्रक्ट बुक सी बनाया, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं सी डॉट बुक I D ऐसे भी लिख सकते हैं, क्योंकि वो भी आपने एक वेरिएबल बना दिया structure का, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। तो हमें इतने वेरिएबल की ज़रूरत नहीं है, तो हमने एक ही वेरिएबल बनाया है और जिस उससे ही हम डेटा को इनपुट ले रहे हैं, यूज़र से इनपुट ले रहे हैं। तो ठीक है, बी डॉट प्राइस हमने लिख दिया और उससे हमने यूज़र से इनपुट ले लिया, ठीक है। अब वो यू इन, हमने यूज़र से इनपुट ले लिया, वो इनपुट स्टोर हो गया, ठीक है। अब हम रिटर्न करवा रहे हैं बी को। हम बी को क्यों रिटर्न करवा रहे हैं? क्योंकि बी के वेरिएबल में ही, बी में ही तो स्टोर हुआ है ये चीज़ें।
हम क्योंकि बी क्या है, बुक टाइप का वेरिएबल है, ठीक है, हम हम बी में ही तो चीज़ें स्टोर करवा रहे हैं, बुक डेटा टाइप है, बुक तो हम रिटर्न करवाएंगे नहीं क्योंकि वो एक तरीके का डेटा टाइप, उसका हम वेरिएबल रिटर्न करवा सकते हैं क्योंकि वेरिएबल में ही डेटा स्टोर हो रहा है, तो हम बी रिटर्न करवाएंगे इसको। अब रिटर्न हम हमने बी करवाया है तो अगर बी हमने रिटर्न करवाया तो बी किस तरीके का वेरिएबल है, बुक टाइप का वेरिएबल, बुक टाइप का वेरिएबल है। तो अगर हम बी रिटर्न करवा रहे हैं तो वो उसका रिटर्न टाइप भी बुक ही होना चाहिए, तो इसीलिए हमने स्ट्रक्ट बुक लिख रखा है सबसे ऊपर। देखिए हमने फंक्शन में स्ट्रक्ट बुक इनपुट लिख रखा है, तो वो जा कर के स्ट्रक्ट बुक में स्टोर हो गया, जो रिटर्न बी हुआ वो स्ट्रक्ट बुक में स्टोर हो गया, ठीक है। फिर हमने मेन प्रोग्राम बनाया क्योंकि हमारा मेन प्रोग्राम बनाना ज़रूरी है, कोई भी प्रोग्राम स्टार्ट होता है वो मेन से ही स्टार्ट होता है, ठीक है। अब मेन में हमने स्ट्रक्ट बुक और बी वन करके हमने एक एक और वेरिएबल बना लिया, वो तो हमने फंक्शन में बनाया था, ये हमने मेन में जाकर के एक और हमने वेरिएबल बना लिया स्ट्रक्ट बुक, जो कि बुक डेटा टाइप है, बुक तरीके का है बी वन, ठीक है। अब हमने जो अब हमने क्या किया, इनपुट का हमने कॉल किया, हमने इनपुट को कॉल किया, इनपुट फंक्शन को कॉल किया। अब इनपुट फंक्शन कहाँ बना हुआ है, हमने ऊपर बना हुआ है, जो कि हमने समझ लिया है इसको। तो इनपुट क्या रिटर्न कर रहा है, इनपुट रिटर्न कर रहा है बी, ठीक है। अब इनपुट में बी स्टोर हो गया, ठीक है, इनपुट में बी स्टोर हो गया। अब बी किस तरीके का है, वो बुक तरीके का है, तो बुक तरीके की वैल्यू बुक तरीके में ही तो स्टोर हो सकती है, और किसी में तो उस, नहीं स्टोर हो सकती। तो बुक डेटा टाइप की वैल्यू बुक डेटा टाइप की तरीके की वैल्यू में ही स्टोर हो सकती है। तो बी वन भी बुक तरीके के डेटा टाइप है, तो हम बी वन में ही स्टोर करवा सकते हैं, ऑर्डिनरी वेरिएबल में हम स्टोर नहीं करवा सकते हैं इसको, ठीक है। तो ये बी वन में जाकर के स्टोर हो गई। अब हम बी वन को प्रिंट करवाना चाह रहे हैं, तो बी वन क्या है, बी वन एक वेरिएबल है। अब अब वेरिएबल बी वन प्रिंट करवाने से पूरा डेटा नहीं प्रिंट होगा। अब बी वन में भी आप क्या प्रिंट करवाना चाह रहे हैं, ठीक है, वो वैसे प्रिंट होगा। अब जैसे प्रिंट करवाना चाह रहे हैं हम बुक आईडी प्रिंट करवाना, तो B one dot book I D ऐसे प्रिंट होगा। फिर इसके बाद हम उसके टाइटल को प्रिंट करवाना, तो बी डॉट टाइटल ऐसे प्रिंट होगा, ठीक है, बी डॉट प्राइस ऐसे प्रिंट होगा। तो ऐसे ही हम तीनों वैल्यू प्रिंट करवा लेते हैं। फिर इसके बाद आउटपुट में कैसा दिखेगा, मैं इंटर आईडी टाइटल प्राइस ये डालो, तो ये जो यूज़र है ये आईडी वन डालेगा और कोई टाइटल डाल देगा, मान लीजिए कंप्यूटर टाइटल डाल दिया उसने और उसका प्राइस डाल दिया, मान लीजिए दो सौ डाल दिया, तो वो वही एज इट इज़ प्रिंट हो जाएगा आपका, ठीक है, वन कंप्यूटर दो सौ, ठीक है। सो ये पूरा structure है, ये पूरा सी का वीडियो है। सो ख़त्म हो गया, इतना ही है आपका। वैसे सी में और भी बहुत सी चीज़ें हैं, लेकिन आ, इतना ज़रूरी नहीं है आपको इस एग्ज़ाम के लिए। So thank you.